हिंदी की वरिष्ठ लेखिका अनामिका का उपन्यास आईनासाज इसी साल छप कर आया है। एक ऐसे समय में जब हम अपने चारों तरफ कोरोना से कहीं ज्यादा घातक बजबजाती घृणा का वायरस अपनी कोशिकाओं में फैलता देख रहे हैं, तो उपन्यास एक बड़ी राहत की तरह है। यह उपन्यास दरअसल अपने एक बड़े हिस्से में अमीर खुसरो की कहानी है। उस अमीर खुसरो की जिसने पहेलियां रची, जिसने तबला जैसा वाद्य दिया, जिसने सितार को बनाया, जिसने उस सूफी परंपरा को बड़ी शानदार और समृद्ध सांगीतिक अभिव्यक्ति दी जो आज तक तमाम रूपों में कायम है। उस अमीर खुसरो की कहानी अनामिका ने लिखी है और उसको बिल्कुल आज के समय तक वो ले आई हैं। यह उपन्यास बहुत पठनीय है और हम पाते हैं कि कैसे एक लेखक के भीतर की, एक कलाकार के भीतर की कश्मकश, अपने समय की सत्ता के साथ उसका तालमेल, उसका संघर्ष, उसके साथ होने की उसकी यातना और उससे उबर आने की उसकी छटपटाहट और हमारे समय से एक सीधा संवाद और सबसे बड़ी बात साहित्य और अक्षरों की दुनिया का फर्ज, ये सब इस उपन्यास में बड़ी खूबी से उभर कर आए हैं। मैं इस उपन्यास के कुछ हिस्से आपके सामने पढ़ना चाहता हूं, एक छोटा सा हिस्सा जिसका वास्ता इस बात से भी है कि हम भूल नहीं सकते कि अनामिका अपनी सारी, अपनी बहुत गहरी अध्ययनशीलता और बहुत तीक्ष्ण संवेदना दृष्टि के साथ-साथ लैंगिक सरोकारों वाली एक लेखिका हैं और अमीर खुसरो के जीवन के जो सबसे मार्मिक प्रसंग हैं, जो सबसे आहत करने वाले प्रसंग हैं, उसमें पद्मावती का जौहर है। रानी पद्मावती जिसको देखने के लिए, जिसको हासिल करने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया था और उन्होंने अपने अपनी सखियों के सहित, अपनी दा, दासियों सहित जौहर कर लिया था। तो ये जो हिस्सा है वो अमीर खुसरो की छटपटाहट भी बताता है, स्त्री के संदर्भ में एक शायर का दृष्टिकोण भी बताता है। इसको सुनाकर अपनी बात खत्म करता हूं। औरत पर जमीन के टुकड़े की तरह कब्जा कर लेने की वहशत जरा भी ठहर कर नहीं सोचती कि जमीन की तरह औरत बेजान नहीं होती, खुदा का नूर होती है। रोशनी को, धूप को, हवा को जेब में ठूंसा नहीं जा सकता, उसका बस एहसास ही किया जा सकता है, वह भी अना का, अहंग का मटका उलटकर। मटका खाली होगा तब तो भरेगा रोशनी से, नूर से। उसमें से पहले कूड़ा भरा होगा तो कितना नूर जज्ब कर पाओगे। खुदा की नेमत की तरह बाअदब होकर जो कुछ अभिभूत जो कुछ अभिभूत करने वाला अनुभव हो, सुख दुख सौंदर्य रोम रोम से जज्ब किया जाए तो बात बन जाती है। लूट खसोट ज़बरदस्ती से सोना भी मिट्टी हो जाता है। इसके पहले कि खिलजी चित्तौड़गढ़ पर चढ़ाई कर उसे लूटने आता, पद्मिनी लपटों में समा गई और इसकी राख आज तलक उड़ उड़ कर मुझसे, और इसकी राख आज तलक उड़ उड़ कर पूछती है मुझसे, कैसे हो खुसरो? तो ये अनामिका है, ये उनका गद्य है और यह उनकी किताब आईनासाज है। यह किताब मुझे लगता है इस समय में आपको एक बड़ी राहत देगी और अपने समय को समझने का विवेक भी। धन्यवाद।